दोस्तो एक दोर ऐसा था कि इंसानों को अपने सारा काम अपने आथों से करना पड़ता था लेकिन आज के दोर में मसीन हम इंसानों से कहीं ज्यादा काम करती है आज के समय मसीन के बिना हम कोई काम तेजी और एक्यूरेसी से नहीं कर सकते लेकिन क्या आप सोथ सकते हैं एक इ अपनि द्वारा कोईले के उत्खनन के लिए बिनाई गई एक मशीन है। इस मशीन को बनाने में 5 साल का वक्त लगा और इसे साइट पर ले जाकर एसेंबल करने में भी 5 साल का वक्त लगा। क्योंकि यह मशीन इतनी बड़ी है कोईला निकालने के लिए किया जाता है और प्रति दिन 2,40,000 टन कोईला इस मशीन से निकाला जाता है यह मशीन किसी दानों से कम नहीं है दूसरे नंबर पर है सैल्स प्रेल्यूट FLNG सिप यह जहाज दुनिया का सबसे बड़ा जहाज है टाइटैनिक से लंबाई में दो गु वजन 6,00,000 टन से ज्यादा हो जाता है इस जहाज की किमत तकरीबन 75,000 करोड रूपय है साउथ कोरिया की दो कम्पनी ने मिलकर इस जहाज को बनाया है यह जहाज इंजिनियरिंग का एक बहुत बड़ा उदारण है तीसरे नंबर पर है Caterpillar 797B Caterpillar 797B दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक है यह ट्रक 363 टन वजन ले जाने में सक्सम है जो कि किसी भी ट्रक से कहीं ज्यादा है इस ट्रक को बड़ी-बड़ी माइस में काम में लिया जाता है इस ट्रक की उचाई 7 मिटर है और चोड़ाई 14 मि है इस ट्रक के टायर की ही किमत 2 करोड रूपय है और एक टायर का वजन देर टन से ज्यादा है इसका निर्मान अमेरिका में स्थित Caterpillar कंपनी में किया गया है चोथे नंबर पर है एंटर नोवो ए एन 225 एमरिया प्लैन यह हवाई जहाज मानव इतियास में बनाया गया अ और हवाई जहाज में 32 पई लगे हुए है जो इसे स्मूथ लेंडिंग करने में मदद करते है यह हवाई जहाज 1908 में सौवियत उन्यों को स्पेस प्रोग्राम में मदद करने के लिए बनाया गया था 1994 में इसे सेवा से अटा दिया गया था पर 2001 में इसे वापिस सेवा में सामिल किया गया है ज्यादा वजन ले जाने की किसमता इसे खास बनाती है आज तक का दुनिया का सबसे लंबा और सबसे वजनी हवाईजाज है यह नमबर पांच पर है बर्था बर्था दुनिया की सबसे बड़ी सुरंग बनाने वाली मसीन है इसका व्यास 57 फिट जितना गहरा है यह मसीन 5 मंजिला इमारत की उचाई जितनी बड़ी है इसलिए यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह मसीन क्या कमाल कर सकती है यह मसीन 5 फि पांसो करोड रूपय है इस मसीन को जापान में बनाया है ये मसीन दुनिया की सबसे बड़ी मसीनों में सुमार है ये थी दुनिया की सबसे बड़ी मसीने उमीद है दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तन्यवाद